Welcome students and all the viewers on my YouTube channel Physics with Muhammad Arafat Khan. और चैप्टर 12 यानी कि Electrostatics का आज टॉपिक है जिसको हम पढ़ेंगे, सीखेंगे, और उस टॉपिक का नाम Electric potential या इसको electrostatic potential भी कहते हैं, और साथ-साथ potential difference. ये टॉपिक्स आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं, कॉन्सेप्चुअली डिस्कस करेंगे। बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं ना ये इस चैप्टर 12 के अंदर, क्योंकि यही कॉन्सेप्ट आपके नेक्स्ट चैप्टर्स में भी यूज होते हैं। ओके, Electric potential को स्टार्ट करते हैं पहले पढ़ना, और इस Electric potential की टर्म में, इसकी हेडिंग में वर्ड आ रहा है पोटेंशियल का, और ये वही पोटेंशियल है जी बिल्कुल जिसको हम कहते हैं पोटेंशियल एनर्जी। एक होती है काइनेटिक एनर्जी, एक होती है potential energy. Energy due to motion is called kinetic energy, energy due to position is called potential energy. तो क्योंकि हम फिलहाल पोटेंशियल की बात कर रहे हैं तो हम पोटेंशियल एनर्जी की डिस्कशन को करते रहेंगे। इस Electric potential के कॉन्सेप्ट को बहुत ही आसानी से समझाने के लिए मैं आपको कुछ मिसालों से स्टार्ट करता हूं, कुछ एग्जाम्पल से स्टार्ट करता हूं, सुनते रहिएगा, कनेक्ट रहिएगा। डायरेक्ट डेफिनेशन के ऊपर नहीं जाऊंगा, डेफिनेशन बाद में बताऊंगा, बल्कि डेफिनेशन आपको खुद ही समझ आ जाएगी अगर आप मेरी ये एग्जाम्पल समझ जाएंगे, क्योंकि यहां पर वर्ड आ रहा है पोटेंशियल का। Energy due to position is called potential energy. चलें भाई इस पोजीशन की हम बात करते हैं। इमेजिन करो एक हमारे पास बॉल है, एक बॉल है, एक बॉडी है जो कि अर्थ की सरफेस पर रखी हुई है, ठीक है, ग्राउंड पर रखी हुई है, ठीक है। हमने क्या किया, अच्छा हमें पता है कि ग्रेविटी की जो डायरेक्शन होती है वो कहाँ होती है, डाउनवर्ड होती है। ग्रेविटी की डायरेक्शन डाउनवर्ड होती है। हमने क्या किया, इस बॉल के ऊपर वर्क डन किया और इस बॉल को मूव करके ऊपर पहुंचा दिया इस पर्टिकुलर हाइट पर। भाई इस बॉडी ने क्या कवर करी, हाइट कवर करी एच। ग्राउंड से आपने इसको ऊपर पहुंचा दिया। जहन में रखिएगा ग्रेविटी हमेशा कहां होती है, ग्रेविटी हमेशा डाउनवर्ड होती है, towards the centre of the earth, नीचे की तरफ होती है। और आपने इसके ऊपर वर्क डन किया और आप इस बॉडी को अगेंस्ट द ग्रेविटी लेकर ऊपर चले गए। जब आप इस बॉडी को इस पोजीशन पर लेकर आ जाएंगे तो आपका वर्क डन, आपके वर्क डन की वजह से इस बॉडी में एक एनर्जी स्टोर हो गई होगी जिसको हम कहते हैं potential energy. Energy stored in a body due to its position is called potential energy. समझ रहे हैं? तो आपने जैसे इस बॉडी के ऊपर वर्क डन किया, इसको आप ऊपर लेकर गए। ऊपर का मतलब क्या, अगेंस्ट द ग्रेविटी। अगेंस्ट लेकर जाओगे तो ही उसमें एनर्जी स्टोर होगी। समझ रहे हैं? अगेंस्ट का वर्ड बड़ा इंपॉर्टेंट है पोटेंशियल एनर्जी के सेंस में। तो ग्रेविटी डाउनवर्ड और आपका work done against the gravity, तो आपका वर्क डन इस बॉडी में स्टोर हो जाएगा एज एन एनर्जी, और उस एनर्जी को हम कहते हैं पोटेंशियल एनर्जी। समझ रहे हैं? तो मैं यहां पर कह दूंगा कि यहां पर इस बॉडी में एनर्जी स्टोर हो गई जिसको हम कहते हैं पोटेंशियल एनर्जी, और इसका फॉर्मूला क्या होता है, एम जी एच।
ठीक है, आगे चलते हैं। एक और आपको एग्जांपल देता हूं मैं। इमेजिन करो हमारे पास एक सिस्टम है और उस सिस्टम में एक स्प्रिंग है और उस स्प्रिंग के साथ हमने एक बॉडी को अटैच कर दिया, मास स्प्रिंग सिस्टम बन गया, है ना, मास स्प्रिंग सिस्टम। ये देखें मास स्प्रिंग सिस्टम और ये हॉरिजॉन्टल है, ठीक है। अच्छा, ये मैंने इस मास स्प्रिंग सिस्टम यानी कि हुक्स लॉ मैंने आपको नहीं पढ़ाया। इवन जब मैं क्लास 11 के जो चैप्टर्स अपलोड कर रहा हूँ, जो टॉपिक्स अपलोड कर रहा हूँ, उसमें अभी तक मैं ग्रेविटेशन तक पहुँचा हूँ। ग्रेविटेशन के बाद वर्क एनर्जी वाला चैप्टर आएगा, उसके बाद जाके ये टॉपिक आएगा, वहाँ पर हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। खैर आ, मैं आपको इसका थोड़ा सा कॉन्सेप्ट बता दूं। ये बेसिकली वाइब्रेट करता है जब आप इसको पुल करते हैं ऑब्जेक्ट को। ओके जनाब, लेट सपोज ये बॉडी अपनी मीन पोजीशन पर मौजूद है, इक्विलिब्रियम पोजीशन पर मौजूद है, रुकी हुई है, ये बॉडी रुकी हुई और अटैच हुई हुई किसके साथ, स्प्रिंग के साथ। अच्छा, आपने क्या किया, इस बॉडी को पुल किया, पीछे की तरफ खींचा। जब आप इस बॉडी को पुल करेंगे तो ये स्प्रिंग खींचेगा, ये स्प्रिंग खिंच जाएगा, इसके अंदर स्ट्रेच पैदा हो जाएगा। आप पता है क्या कर रहे हैं, आप इस पे अगेन वर्क डन कर रहे हैं अगेंस्ट द इलास्टिक फील्ड। जब आप इसको इस तरफ लेकर जा रहे होंगे तो इस स्प्रिंग की जो फोर्स होगी वो इसको कहां खींचेगी, वापस, क्योंकि इस स्प्रिंग के पास एक प्रॉपर्टी है जिसको हम कहते हैं इलास्टिक प्रॉपर्टी, इलास्टिसिटी। तो इस इलास्टिक प्रॉपर्टी की वजह से ये स्प्रिंग इस बॉडी को पीछे की तरफ खींचेगा। अच्छा, ये इसको पीछे खींच रहा है और आप इसको उस तरफ खींच रहे थे, इसका मतलब आपने अगेन इस बॉडी पर वर्क डन किया against the elastic force. Work done against the gravitational field, work done against the elastic force. Elastic field क्या तो बोले, इलास्टिक फील्ड है, है ना। अगेन मैं कहूंगा जैसे ही आप इसको against the field, against the elastic field work करेंगे, आपका वर्क अगेन इस पोजीशन पर इस बॉडी में एनर्जी की फॉर्म में स्टोर हो जाएगा और उस एनर्जी को हम क्या बोलेंगे, potential एनर्जी। तो इसका मतलब मैं यहां लिख दूंगा कि आपका वर्क डन इस बॉडी में स्टोर हो गया क्योंकि आपने अगेंस्ट काम किया, अगेंस्ट काम किया था एनर्जी स्टोर हो गई, अगेंस्ट काम किया एनर्जी के फॉर्म में स्टोर हो गया। और कौन सी energy, energy due to position is called potential. तो यहां पर भी potential एनर्जी और यहां पर भी potential एनर्जी। तो potential एनर्जी और इसका फॉर्मूला हो जाता है one upon two K X square. Derive करवाऊंगा मैं आपको, ये टॉपिक पढ़ाऊंगा जब क्लास 11 के अंदर ये चैप्टर आएगा तो। तो फिलहाल one upon two K X square. अच्छा, अब देखिए फर्क क्या है। Potential एनर्जी यहां पर भी स्टोर हो रही है, potential एनर्जी यहां पर भी स्टोर हो रही है। फर्क क्या है, यहां पर जो फील्ड है वो ग्रेविटेशनल फील्ड है, work done against the gravity. यहां पर जो फील्ड है वो इलास्टिक फील्ड है, work done against the elastic field. तो याद रखिएगा potential एनर्जी डिपेंड करती है कि पोजीशन किस फील्ड में है। अगर पोजीशन ग्रेविटेशनल फील्ड में है तो ऐसी potential एनर्जी को हम कहते हैं ग्रेविटेशनल potential एनर्जी। जनाब लिख देता हूं इस बात को मैं, यहां पर जो ये potential एनर्जी है वो कौन सी वाली है, Gravitational potential energy, क्योंकि पोजीशन कहां पर है, ग्रेविटी के अंदर है, क्योंकि आपने ग्रेविटी के अगेंस्ट वर्क किया। और अब आप मुझे बताएं यहां पर जो पोटेंशियल एनर्जी होगी वो कौन सी होगी? हाँ, हो सकता है आप बोल रहे हो सर इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी, क्यों? क्योंकि यहां पर इलास्टिक फील्ड है। तो अगर फील्ड ग्रेविटेशनल तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी, तो अगर फील्ड इलास्टिक तो हम क्या बोलेंगे? Elastic potential energy, elastic potential energy. Heading देखें आज की हमारी क्या है, आज की हेडिंग है Electric potential, पूरा क्या दो, Electric potential एनर्जी। तो अब मुझे बताओ कि अब अगर पोजीशन ना ही ग्रेविटेशनल फील्ड में हो, पोजीशन ना ही इलास्टिक फील्ड में हो, बल्कि पोजीशन कहां पर हो, इलेक्ट्रिक फील्ड में हो, और उस इलेक्ट्रिक फील्ड में अगेन आप अगेंस्ट द फील्ड वर्क करें तो आपका जो वर्क स्टोर हो जाएगा उस इलेक्ट्रिक फील्ड में, उसको हम कह देंगे Electric potential या Electric potential एनर्जी। मैं बताता हूं आपको, मैं आपको दिखाता हूं। लेट सपोज हम यहां पर अब फील्ड ड्रॉ करते हैं, फील्ड कौन सी ड्रॉ करते हैं, लेट सपोज, अ, इलेक्ट्रिक, अ, इलेक्ट्रिक फील्ड को हम ड्रॉ करते हैं। भाई इलेक्ट्रिक फील्ड को ड्रॉ करने के लिए आप क्या बनाएंगे, हमारे पास ऑप्शंस है ना बनाने के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड को। आप क्या करें, टू ऑपोजिटली चार्ज्ड प्लेट्स बना दें। मतलब ये कि हमारे पास लेट सपोज एक प्लेट होगी पॉजिटिवली चार्ज और एक प्लेट हो जाएगी नेगेटिवली चार्ज। ये हो गई पॉजिटिवली चार्ज प्लेट और ये हो गई नेगेटिवली चार्ज प्लेट। फील्ड की डायरेक्शन क्या, from positive to negative, from positive to negative, from positive to negative, from positive to negative, ये आ गई फील्ड की डायरेक्शन। ठीक है, अब हमें यहां पर एक चार्ज चाहिए। जैसे यहां पर फील्ड में बॉडी थी, आपने वर्क डन कर दिया बॉडी पर, यहां पर बॉडी थी, आपने वर्क डन किया बॉडी पर। अब इलेक्ट्रिक फील्ड का काम है ना, इलेक्ट्रिक फील्ड में कोई आम बॉडी नहीं हो, यहां पर चार्ज चाहिए, हमें वर्क डन कर रहा है लेकिन किसी चार्ज पर करना है। और पता है, अ, एक कॉन्सेप्ट ध्यान में रखिएगा, इलेक्ट्रिक पोटे-, सॉरी, पोटेंशियल एनर्जी के सेंस में एक कॉन्सेप्ट ध्यान में रखिएगा, यहाँ पर वर्क डन अगेंस्ट का कॉन्सेप्ट आता है। अगेंस्ट, अगेंस्ट लेकर जाओगे ग्रेविटी के तो ही पोटेंशियल एनर्जी स्टोर होगी, अगेंस्ट लेकर जाओगे इलास्टिक फील्ड के तो ही पोटेंशियल एनर्जी स्टोर होगी। यहां पर भी क्या होना चाहिए, अगेंस्ट ना, अगेंस्ट। और आपको पता है अगेंस्ट के लिए मैं आपके सामने दो ऑप्शंस रखता हूं। देखें, या तो मेरे पास एक पॉजिटिव चार्ज हो यहां पर, या तो मेरे पास एक नेगेटिव चार्ज हो यहां पर। अब आप देखें, आप बोलेंगे सर आपने एक को वहां बना दिया, एक को यहां बना, भाई ऐसे ही तो होगा ना। पॉजिटिव चार्ज को कहां होना चाहिए, नेगेटिव प्लेट की तरफ, और नेगेटिव चार्ज को कहां होना चाहिए, पॉजिटिव प्लेट की तरफ। तो जहां होना चाहिए मैंने वहां पर ड्रॉ कर दिया, दोनों को एक तरफ नहीं ड्रॉ करूंगा, पॉजिटिव यहां पर है और नेगेटिव यहां पर है। अब मुझे बताएं इनमें से वो कौन सा चार्ज होगा जिसको मैं अगेंस्ट मूव कर सकता हूं, ग्रेविटी सॉरी फील्ड के अगेंस्ट। लेट सपोज अगर मैं नेगेटिव की बात करता हूं, अगर मैं नेगेटिव को इस तरफ लेकर जाऊंगा तो इसका मतलब तो ये हो गया कि मैं नेगेटिव चार्ज को फील्ड की डायरेक्शन में ही लेकर जा रहा हूं, इसको मैं कह दूंगा अलोंग द फील्ड। और यहां पर पोटेंशियल एनर्जी के कॉन्सेप्ट में अलोंग नहीं आता, against the field, against the field. इसका मतलब यहां पर हम जिस चार्ज पर वर्क करते हैं वो चार्ज कौन सा होता है? पॉजिटिव, यूनिट पॉजिटिव चार्ज। इसी वजह से हर डेफिनेशन में, हर बुक के अंदर, हर नोट्स के अंदर यही लिखा होता है यूनिट पॉजिटिव चार्ज। ये आ गया यूनिट पॉजिटिव चार्ज। अब यहां से कहानी स्टार्ट करते हैं। हाँ भाई, चार्ज को जहां होना चाहिए वहीं पर है, नेगेटिव प्लेट की तरफ। बॉडी को जहां होना चाहिए था वहीं थी, ग्राउंड पर। बॉडी को जहां होना चाहिए था वहीं पर थी, इक्विलिब्रियम पोजीशन पर, मीन पोजीशन पर। तो चार्ज को जहां होना चाहिए वहीं पर है, नेगेटिव प्लेट की तरफ। अब मुझे क्या करना है? मुझे इस चार्ज पर वर्क करना है अगेंस्ट द फील्ड। फील्ड की डायरेक्शन क्या है? From positive plate to negative plate. इसका मतलब अब मैं इस चार्ज पर वर्क करूंगा और इस चार्ज को मूव करके अगेंस्ट द फील्ड लेकर आऊंगा। मतलब ये यहां है, फील्ड यूं है, तो मैं इसको अगेंस्ट लेकर आऊंगा। लेट सपोज यहां तक मैं इसको लेकर आ गया। पता है क्या हुआ? मैंने इस चार्ज के ऊपर वर्क किया और जब मैं इस चार्ज के ऊपर वर्क करूंगा अगेंस्ट द फील्ड, तो मेरा वर्क इस चार्ज में एक एनर्जी की फॉर्म में स्टोर हो जाएगा। और वो एनर्जी है कौन सी? Potential energy. Potential energy store हो गई थी इस पॉइंट पर, पोटेंशियल एनर्जी स्टोर हो गई थी इस पॉइंट पर। तो यहां पर भी क्या, यहां पर भी तो पोटेंशियल एनर्जी स्टोर हो गई होगी ना मेरे वर्क डन करने की वजह से, अगेंस्ट की वजह से। तो ऐसी पोटेंशियल एनर्जी, या आप यूं कहते हैं ऐसा वर्क डन जो यूनिट पॉजिटिव चार्ज को अगेंस्ट द फील्ड मूव करवाए, तो उस वर्क डन की वजह से उस चार्ज में एनर्जी स्टोर हो जाती है और उस एनर्जी को ही हम कहते हैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी। और शॉर्ट में क्या? Electric potential. तो भाई डेफिनेशन बताएं क्या, क्या बनेगी? डेफिनेशन बनेगी work done, work done in moving a unit positive charge. क्या बोलेंगे? वर्क डन किया, किसके ऊपर, किसके ऊपर किया? एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज पे। और कैसा वर्क डन हुआ? In moving it against the electric field is stored as an energy which is called electric potential energy. मैं यहां पर लिख देता हूं उसकी डेफिनेशन को। क्या लिखेंगे? Work done, work done in moving a unit positive charge against the electric field, against the electric field. हाँ भाई, वर्क डन जो हम करते हैं चार्ज को अगेंस्ट मूव करवाने में, वो वर्क डन स्टोर हो जाता है in the form of potential energy. वो वर्क डन स्टोर हो जाता है in the form of potential energy, ठीक है। Is stored, is stored as energy which is called, which is called Electric potential energy, electric, और सिंपल इसको हम क्या बोलते हैं, Electric potential. इसको पूरा कह सकते हो, it, it is electric potential energy. तो पोटेंशियल एनर्जी यहां पर भी स्टोर हो रही है ग्रेविटेशनल फील्ड की वजह से। पोटेंशियल एनर्जी को हमने क्या कहा, gravitational potential energy. Elastic field की वजह से आपने पोटेंशियल एनर्जी को क्या कहा, इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी। और इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से आपने पोटेंशियल एनर्जी को क्या कह दिया, Electric potential energy. तीनों कंडीशन में आप नोट कर लें, एक बात कॉमन है, work done against the field, work done against the gravity, work done against the elastic field and work done against the electric field. तो वर्ड पोटेंशियल आ गया, मतलब आपने वर्क डन अगेंस्ट करना है। तो ये बन गई एक आसान सी डेफिनेशन किसकी, Electric potential एनर्जी की, या सिंपल में आप क्या कह रहे हैं इसको, Electric potential. अब ये तो हो गया Electric potential का डिफरेंस, या इसको हम कहते हैं Electrostatic potential भी। अच्छा, अब चलते हैं potential difference की तरफ, ये भी चेक करते हैं। यहाँ भी Electric potential के बाद जो potential difference का कॉन्सेप्ट आ रहा है वो क्या होगा, इसको चेक करते हैं। अ, अब हम डिस्कस करते हैं Electric potential एनर्जी को डिफरेंस, अ, डिस्कस करने के बाद potential difference को। अलग-अलग बातें हैं लेकिन आपस में रिलेट करती हैं। ऐसा करने के लिए काम ही करते हैं, हम यही डायग्राम दोबारा से यहाँ पर बनाते हैं ताकि मैं आपको समझाऊं कि potential difference होता क्या है। भाई यही बनाने का मतलब ये हो जाएगा कि आपके पास वही दो प्लेट्स होनी चाहिए ओपोजिटली चार्ज, मतलब एक होगी पॉजिटिवली चार्ज और दूसरी वाली जो होगी वो होगी negatively charge plate. Oppositely charge plates का यहाँ पर कॉन्सेप्ट आ गया, ठीक है ना, माइनस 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 माइनस। अच्छा, हमें फील्ड की डायरेक्शन पता है, from positive to negative as always, हमेशा ऐसे ही होता है, है ना। ओके, अब एक काम ही करते हैं, मैं आपको थोड़ा सा, अ, हवाला दूंगा, थोड़ा सा रेफरेंस हम लोग पढ़ेंगे, थोड़ा सा कंपैरिजन करेंगे ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी का। वो ये कि इमेजिन करो हमारे पास वो ग्राउंड है, ग्राउंड, मैं ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी की बात कर रहा हूं अभी ना, ग्राउंड है, ग्राउंड से एक बॉडी है जो कि इस पर्टिकुलर हाइट पर मौजूद है। मैं कह देता हूं ये इसकी पर्टिकुलर हाइट है, यहां से लेकर यहां तक, इसको हम कह देते हैं एच वन। हमने क्या किया, अच्छा जाहिर सी बात है हाइट पर है, पोजीशन पर है, इसका मतलब इस पोजीशन पर इस पर इसके पास पोटेंशियल एनर्जी लाजमी होगी क्योंकि हाइट इसने कवर की हुई है। हाइट है इसका मतलब पोटेंशियल एनर्जी लाजमी होगी। हाँ, हर वो बॉडी जो कि ग्राउंड पर होती है, सरफेस पर होती है, जब यहां पर पहुंच जाएगी हाइट खत्म होने की वजह से उसकी पोटेंशियल एनर्जी जीरो हो जाती है। अब एक काम ही करते हैं कि हम इस बॉडी पर वर्क डन करते हैं और इस बॉडी को लेट सपोज मैंने इसके ऊपर वर्क डन किया और इस बॉडी को मैं मूव करके इस पोजीशन पर लेकर आ गया, ठीक है, इस पोजीशन पर लेकर आ गया, ये आ गई इसकी सेकंड हाइट यहां से लेकर यहां तक, मैं कह दूंगा इट इज एच टू। अब आप नोट करें, पहले ये इस कम वाली हाइट पर मौजूद थी, इसकी पोजीशन एच वन थी, बाद में मैंने वर्क डन किया और इस ये मार्कर है, मार्कर यहां पर था, मैं इसको मूव करवा के यहां पर लेकर आ गया, इसका मतलब इसकी हाइट्स में फर्क आ गया ना। अब अगर मैं आपसे पूछूं तो क्या पूछूं कि क्या इन दोनों पॉइंट्स पर पोटेंशियल एनर्जी सेम होगी?
यस मत करिएगा, आप बोलेंगे नो सर, हाइट में फर्क आ गया, इसका मतलब पोटेंशियल एनर्जी में फर्क आ गया होगा। यहां पर इसके पास पोटेंशियल एनर्जी कम थी क्योंकि हाइट कम है, और यहां पर इसकी पोटेंशियल एनर्जी बढ़ गई क्योंकि हाइट बढ़ गई, बिकॉज द पोटेंशियल एनर्जी का जो फॉर्मूला होता है ग्रेविटेशनल, वो क्या होता है, एम जी एच, और इस फॉर्मूले के मुताबिक directly proportional to the height, height ज्यादा ग्राउंड से हाइट जितनी ज्यादा उतनी ज्यादा पोटेंशियल एनर्जी। तो मैंने पता है क्या किया, मैंने इस बॉडी पर वर्क डन किया और इसकी पोटेंशियल एनर्जी चेंज कर दी, डिफरेंस आ गया पोटेंशियल एनर्जी के अंदर। और ये डिफरेंस कैसे आया, मैंने इस बॉडी के ऊपर वर्क डन किया। So work done in moving a body from one point to another point, ये किसके बराबर हो जाता है, पोटेंशियल एनर्जी के डिफरेंस के बराबर हो जाता है। मतलब मैंने इसकी पोटेंशियल एनर्जी चेंज कर दी, डिफरेंस कर दी। आगे चलते हैं, यहां पर डिस्कस करते हैं। यहां पर इसको कैसे डिस्कस करेंगे। लेट सपोज हमारे पास एक चार्ज है, ये रहा पॉजिटिव चार्ज। अच्छा, अब आप नोट करें इस पॉजिटिव चार्ज को, ये नेगेटिव प्लेट से थोड़ा सा दूर है, इसका मतलब इस पोजीशन पर इसके पास पोटेंशियल एनर्जी है, Electric potential है, समझ रहे हैं। अच्छा, इस Electric potential को हम लेट सपोज हम इसको पॉइंट कह देते हैं, पॉइंट ए है ये, और यहां पर Electric potential को हम रिप्रेजेंट करते हैं यू से, तो हम कह देंगे इस ए पॉइंट पर इसके पास जो पोटेंशियल है, Electric potential है, वो है U A, U for electric potential energy, और ए पॉइंट पर है इसका मतलब U A, electric potential energy at point A. अब मुझे क्या करना है, इस चार्ज को मूव करवाना है, एक पॉइंट से मूव करवा के दूसरे पॉइंट पर लेकर जाना है। और लेट सपोज वो दूसरा पॉइंट ये रहा, मैंने इसके ऊपर वर्क डन किया और मैं इसको लेकर आ गया यहां तक, ये आ गया यहां पर, ठीक है, ये आ गया चार्ज यहां पर। अच्छा, इस पॉइंट को मैं कह देता हूं पॉइंट बी। अब आप नोट करें, आ, क्या ये डिस्टेंस अभी है नहीं, क्या अभी भी डिस्टेंस है ना, लेकिन ये डिस्टेंस बढ़ चुका है, मतलब ये चार्ज नेगेटिव प्लेट से ज्यादा दूर आ गया। पहले कम दूर था तो पोटेंशियल एनर्जी थी तब भी, अभी थोड़ा सा ज्यादा दूर आ गया, इसका मतलब अब भी पोटेंशियल एनर्जी होगी लेकिन बढ़ चुकी होगी। और इस वाली पोटेंशियल एनर्जी को मैं रिप्रेजेंट कर दूंगा यू और साथ में बना दूंगा B. So electric potential at point A is U A and electric potential energy at point B is U B. मुझे बताएं क्या इसकी Electric potential एनर्जी में डिफरेंस आया या नहीं आया? आप बोलेंगे यस आया, फर्क आया, डिफरेंस आया। कैसे आया, क्यों आया? क्योंकि मैंने इस चार्ज के ऊपर वर्क डन किया। तो किसी भी चार्ज पर वर्क डन करें और उस चार्ज को इलेक्ट्रिक फील्ड में एक पॉइंट से मूव करवा के किसी भी दूसरे पॉइंट पर लेकर आ जाएं, आपका ये वर्क डन उस चार्ज की पोटेंशियल एनर्जी में फर्क ले आएगा, डिफरेंस ले आएगा। इसी चीज को हम कहते हैं potential difference. Potential difference मतलब इसको अगर कंप्लीट आप रीड करो ना, ये पता है क्या है, electric potential energy difference. Read तो करो, शॉर्ट फॉर्म में लिखा हुआ है potential difference का मतलब क्या है, electric potential energy difference. Electric potential energy में डिफरेंस आ जाना, फर्क आना, इसको हम कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में potential difference. और ये आता कब है, जब आप चार्ज के ऊपर वर्क डन करते हैं। वर्क डन करेंगे, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे मूव करवा के लेकर जाएंगे, आपका वो वर्क डन उस चार्ज की Electric potential एनर्जी में फर्क ले आएगा, डिफरेंस ले आएगा, जिसको हम कह देंगे potential difference. Definition लिखें इसकी यहां पर, आसान सी डेफिनेशन। क्या डेफिनेशन लिखेंगे? Work done, work done in moving a unit positive charge, unit positive charge from one point to another point. यहां पर पॉइंट ए था, उधर से हम लेकर गए बी तक। So from one point, from one point to another point. और ये, ये पॉइंट्स हैं कहां, कौन सी फील्ड में है? क्या ग्रेविटेशनल फील्ड की बात कर रहे हैं हम? नहीं, हाँ, ये फील्ड, ये पॉइंट्स कहां पर है? इलेक्ट्रिक फील्ड में है। From one point to another point in an electric field, in an electric field is called, is called potential difference. समझ रहे हैं? ये बन गई डेफिनेशन इसकी। किसी भी चार्ज पर वर्क डन करें, उसको एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर लेकर जाएं, आपका वर्क डन उस चार्ज की पोटेंशियल एनर्जी में फर्क ले आएगा, डिफरेंस ले आएगा, जिसको हम कह देंगे potential difference. आसान सी बात। इसी चीज को हम मैथमेटिकली देखें किस तरीके से लिखते हैं। मैथमेटिकली लिखने का तरीका क्या हो जाएगा भाई इस चीज को? Okay, let's write it down in mathematical form. कैसे लिखेंगे आप देखें, आ, यहां करके लिखता हूं थोड़ा सा। आप लिखेंगे कि आपने वर्क डन किया। हाँ भाई, क्या कह रहा हूं मैं? हमने वर्क डन किया। किस पर वर्क किया? इस यूनिट चार्ज के ऊपर। तो मैं लिख देता हूं work done per unit charge. हमने वर्क डन किया एक यूनिट चार्ज पर। आपका उस यूनिट चार्ज पर वर्क डन जो हुआ वो उसके नतीजे में क्या हुआ? उसके नतीजे में potential difference क्रिएट हो गया, उसके नतीजे में पोटेंशियल एनर्जी में फर्क आ गया। इसका मतलब जब भी यूनिट चार्ज पे वर्क डन किया जाएगा, work done on a unit positive charge, ये हमेशा हमेशा बराबर होगा किसके? Potential difference के, potential difference के। यानी कि आप इस बात को मैथमेटिकली ऐसे करके लिख सकते हैं। अब एक काम ही करते हैं, सिंबॉलिकली लिखते हैं, सिंबल्स यूज करते हैं। हमें पता है कि वर्क डन का जो सिंबल होता है वो होता है डब्ल्यू। यूनिट चार्ज जो चार्ज है उसका सिंबल क्या होता है? क्यू, ठीक है। समटाइम्स क्यू नॉट भी लिखा होता है, इसको हम टेस्ट चार्ज कह रहे होते हैं, तो क्यू नॉट लिख दो या क्यू लिख दो, बात एक है, ठीक है ना। So work done per unit charge. हाँ भाई, पोटेंशियल, यहां पर जो पोटेंशियल है बेसिकली इसका जो सिंबल है वो आ जाता है वी, ये आ गया वी, कैपिटल वी। और वी में डिफरेंस आया, डिफरेंस का मतलब चेंज, और चेंज को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं? डेल्टा के साथ। तो देखें क्या बना, work done per unit charge is called potential difference. Simple as you like. दोबारा पढ़ के दिखाऊं, देखें, work done per unit charge is called potential difference. तो इस डेफिनेशन को भी हम यहां पर लिख देते हैं सिंपल करके, और वो डेफिनेशन क्या बनेगी, ब्लैक से लिख रहा हूं मैं। Work done per unit charge is called is called potential difference. हाँ भाई, कोई मुश्किल बात है इसके अंदर? कोई मुश्किल बात है? नहीं, कोई मुश्किल बात नहीं है, ठीक है। So work done per unit charge is called potential difference. अच्छा, इसको पढ़ने के बाद डेल्टा वी, अक्सर ये फॉर्मूला ऐसे भी लिखा हुआ होता है, डेल्टा वी का मतलब क्या हो जाएगा, फाइनल माइनस इनिशियल, मतलब V B minus V A, मतलब पोटेंशियल है ना, पोटेंशियल में फर्क आ रहा है तो आप कैसे लिख देंगे, V B minus V A, ठीक है, इज इक्वल टू। अच्छा, वर्क डन जो यहाँ पर बेसिकली हुआ, अ, उस वर्क डन की अगर हम बात करें तो वर्क डन, अ, ने क्या किया, इस वर्क डन ने Electric potential एनर्जीज में डिफरेंस पैदा किया। बाद में कितनी है, यूबी फाइनल जो यूबी है, और इनिशियल कितनी थी, यूए। तो इसका मतलब ये हो जाएगा जो यहाँ पर वर्क डन है ना, इस वर्क डन ने क्या किया, Electric potential एनर्जीज में फर्क लेकर आ गया, मतलब delta U divided by Q, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, यानी कि potential difference बराबर है work done per unit charge. मैंने क्या किया यहाँ पर वर्क डन, जितना वर्क डन करोगे वो work done basically electric potential energies में फर्क लेकर आएगा, यानी कि डेल्टा यू, है ना। और अगर, अगर आप चाहो तो इस डेल्टा यू को आप ओपन करके और लिख दो U B minus U A. So U B minus U A करके लिखोगे तो डेल्टा यू क्या बनेगा, U B minus U A. Initial final पे डिपेंड करता है, तो अगर यहां पर फाइनल you B है तो U B minus U A, अगर फाइनल ए होती तो U A minus U B. तो एक काम ही करते हैं, इसी फॉर्मूले के अंदर इस, इस वाली बात को और पुट कर देते हैं। सो मैं पूरा करके लिख देता हूँ, डेल्टा वी, चलो छोड़ो यहाँ पर नीचे करके लिखता हूँ मैं, अ, V B minus V A is equal to, हाँ भाई डेल्टा यू की जगह क्या आ जाएगा, U B minus U A minus U A per unit charge. Charge की Electric potential एनर्जीज में डिफरेंस आ जाना, इसको हम कहते हैं potential difference. दोबारा रिपीट कर रहा हूं, किसी भी चार्ज की इलेक्ट्रिक, ये यू लिखा हुआ है भाई, इसको वी मत लिखिएगा, it is U, it is U, है ना। किसी भी चार्ज की Electric potential एनर्जीज में डिफरेंस आ जाना, इसको हम कहते हैं potential difference. और ये कब आता है, जब ये हम उस चार्ज के ऊपर वर्क डन करते हैं। ये बन गया वही formula, simple as you like, ये वही फॉर्मूला बन गया। जनरल याद रखिएगा, जनरल याद रखोगे फॉर्मूला तो आगे वाला फॉर्मूला खुद ही बना सकते हो अकॉर्डिंग टू द कॉन्सेप्ट। अब एक काम ही करते हैं, इसके यूनिट की बात करते हैं। एस आई यूनिट इसका क्या होना चाहिए, S I unit of potential difference, S I unit of potential difference, P D potential difference, potential difference.
is, हमें पता है कि जितने भी यूनिट्स होते हैं, एस आई यूनिट्स होते हैं, वो हमेशा फॉर्मूला से आते हैं। फॉर्मूला लिख लेते हैं। हाँ भाई, फॉर्मूला हमारे पास जो लिखा हुआ है डेल्टा वी का, potential difference का, वो क्या लिखा हुआ है? ऊपर है वर्क, वर्क का यूनिट होता है जूल्स डिवाइडेड बाय, नीचे है चार्ज, चार्ज का यूनिट होता है कूलम। क्या बना? जूल्स पर कूलम, यानी कि जे सी इनवर्स, और इसको हम इक्विवेलेंट रखते हैं वोल्ट के, कैपिटल वी फॉर वोल्ट, यानी कि potential difference को हम मेजर करते हैं किन यूनिट्स में? वोल्ट के अंदर। 1 volt, 2 volts, 5 volts, 100 volts, 220 volts, 0.9 volts, 0.5 volts, 0.7 volts. तो ये जो वोल्ट है, इसका मतलब आप किस फिजिकल क्वांटिटी की बात कर रहे हैं? आप potential difference की। What about electric potential? Electric potential का तो मैंने आपको ऐसा यूनिट लिखवाया नहीं है, तो भाई लिखवाने की क्या जरूरत है, आपको पता नहीं है Electric potential एनर्जी है और एनर्जी का यूनिट क्या होता है? जूल्स होता है। सो Electric potential का यूनिट जूल्स, जबकि potential difference का यूनिट वोल्ट्स। Potential difference का यूनिट वोल्ट क्यों बना? क्योंकि ये कॉन्सेप्ट है work done per unit charge का, work done per unit charge, इसी वजह से जूल्स पर कूलम और ये बराबर हो गया वोल्ट के। तो भाई ये छोटी सी डिस्कशन थी, छोटा सा कॉन्सेप्ट था, छोटा सा डिफरेंस था Electric potential में और potential difference के अंदर। अ, उम्मीद करता हूं कि आपको समझ आ गया होगा कि what is electric potential and what is potential difference. ठीक है, अ, इसके बाद हम कंटिन्यू करेंगे आगे, अ, इसी Electric potential वाले टॉपिक को, और मजीद आपसे मैं डिस्कशंस करूंगा, मजीद टॉपिक्स को आपके क्लियर करूंगा चैप्टर 12 Electrostatics को। अ, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दें, कमेंट कर दें और शेयर भी कर दिएगा। सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो सब्सक्राइब कर दो और साथ-साथ बेल आइकन पर हिट कर दें नोटिफिकेशंस के लिए। ठीक है, अपना ख्याल रखिएगा, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you.